प्यारे दोस्तों नमस्कार, आज के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आया हूं। चार जिले की नई भर्ती और तीन जिले की भर्ती संबंधित जानकारी के साथ कुल सात नई जानकारी लेकर के आया हूं। इस वीडियो में मैं गरियाबंद, बलौदाबाजार, दुर्ग, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, सूरजपुर, दंतेवाड़ा की भर्ती और भर्ती संबंधित जानकारी देने वाला हूँ। यदि आप संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहे और यदि आप नए हो चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी प्रकार के नए वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों यदि आप संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तो अंत तक बने रहे वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह वीडियो। दोस्तों भर्ती संबंधित जानकारी देने से पहले मैं कुछ जो आदेश आया है उसके बारे में बता दे रहा हूँ। दोस्तों जो दस छः दो हज़ार बाईस को छत्तीसगढ़ राज्य में कार्यरत शासकीय पात्र एवं योग्यताधारी व्याख्याताओं, व्यायाम शिक्षकों एवं सहायक शिक्षकों से आवेदन आमंत्रित किए गए थे। अपरिहार्य कारणों से ये आवेदन जो है तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जा रहा है। तो स्वामी आत्मानंद विद्यालय जो दुर्ग में सोलह स्वामी आत्मानंद विद्यालय है उसके लिए प्रतिनियुक्ति हेतु जो आवेदन मंगाए गए थे उसको जो है क्या किया जा रहा है, कुछ जो कारण है, कारणवश इसको जो है निरस्त किया जा रहा है, इसलिए यह आदेश जारी की गया है, की गई है। अब देखिए दोस्तों, कार्यालय कलेक्टर जिला गरियाबंद द्वारा यह विज्ञप्ति जारी की गई है। दोस्तों कल के डेट में बारह सौ तेईस पदों के लिए जो वैकेंसी जारी की गई है उसी में कुछ जानकारी, उसी के लिए कुछ जानकारी और इसमें डाला गया है। देखिए दोस्तों उन्नीस सात दो हज़ार बाईस में विशेष पिछड़ी जनजाति अंतर्गत कुमार व भुंजिया जाति एवं तथा तृतीय श्रेणी हेतु पदनाम सहायक वर्ग थ्री तथा चतुर्थ श्रेणी हेतु पदनाम भृत्य आकस्मिकता निधि चतुर्थ श्रेणी भृत्य फर्रास पढ़ा जावे। मतलब दोस्तों यदि आप सहायक ग्रेड थ्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सॉरी यदि आप तृतीय श्रेणी के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पद नाम क्या लिखेंगे, सहायक वर्ग थ्री, और चतुर्थ श्रेणी के लिए अप्लाई करेंगे तो आप भृत्य आकस्मिकता निधि या चतुर्थ श्रेणी ये आप क्या करेंगे, इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो इसमें दोस्तों केवल गरियाबंद उक्त पदों पर भर्ती हेतु केवल गरियाबंद जिला के मूल निवासी पात्र होंगे। तो ध्यान दीजिएगा, कल जो वैकेंसी आया था जिसका वीडियो मैं आपको पहले आप दे चुका हूं, तो उसमें केवल गरियाबंद के अभ्यर्थी मूल निवासी ही पात्र होंगे। और कौन सा जाति के लिए लोग अप्लाई कर सकते हैं, कुमार, कमार और भुजिया, ये दोनों जाति जो है अप्लाई कर पाएंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब देखिए दोस्तों, कार्यालय जिला कौशल विकास प्राधिकरण बलौदाबाजार द्वारा बीस सात दो हज़ार बाईस को नोटिस जारी की गई है। काउंसलर भर्ती हेतु चयनित प्रतीक्षा सूची, तो काउंसलर भर्ती के लिए जो भर्ती चल रही है उसके लिए प्रतीक्षा सूची, चयनित प्रतीक्षा सूची जारी की गई है। चयन सूची, मेरिट सूची, चयन सूची, प्रतीक्षा सूची इस प्रकार से जारी की गई है, जिसका आप नाम देख पा रहे हैं। इस प्रकार से दो पेज का नोटिस है और इस प्रकार से ये जो है आवेदक का नाम, ये सभी डिटेल जानकारी आपको इस मेरिट सूची। देखिए जो साक्षात्कार के उपरांत अंतिम मेरिट सूची जारी कर दी गई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जा करके आप डाउनलोड कर पाएंगे। मतलब काउंसलर अस्थायी दो पदों के लिए जो शैक्षणिक योग्यता अनुभव के अंक एवं साक्षात्कार के अंकों के आधार पर जो है चयन सूची और प्रतीक्षा सूची जारी की गई है, जिसका लिस्ट आपको ये दिख रहा है। अब हम बात करते हैं दोस्तों जांजगीर चांपा में उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में जो भर्ती होने उसके लिए। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है, व्याख्याता, शिक्षक, सहायक शिक्षक एवं कंप्यूटर शिक्षक के संविदा पदों पर इच्छुक आवेदकों से विज्ञापन जारी दिनांक से दस आठ दो हज़ार बाईस, तो उन्नीस सात दो हज़ार बाईस को नोटिस जारी की गई है। उन्नीस सात से दस आठ दो हज़ार बाईस तक शाम पाँच बजे तक ऑनलाइन आवेदन वेबसाइट जो दी गई है जांजगीर चांपा डॉट गवर्नमेंट डॉट इन पर आमंत्रित किए जाते हैं। निर्धारित तिथि के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। एक से अधिक अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों में आवेदन करने हेतु अभ्यर्थी को आवेदन करते समय विद्यालय चयन हेतु प्राथमिकता का क्रम अंकित किया जाना अनिवार्य होगा। आवेदन केवल ऑनलाइन स्वीकार किए जाएंगे। तो दोस्तों ऑनलाइन आपको कैसे करना है, तो ऑनलाइन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जा कर के आप डायरेक्ट भर पाएंगे। दोस्तों यदि आप चाहेंगे, यदि आपका, यदि चाहेंगे तो मैं ऑनलाइन कैसे फॉर्म भरना ये बता दूंगा, लेकिन आप सिंपल तरीके से गूगल शीट में भरना है, आप आराम से भर सकते हैं। विद्यालय विज्ञापित पदों का विवरण इस प्रकार से स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम जो विद्यालय चांपा के लिए, तो आप देख पा रहे हैं व्याख्याता अंग्रेजी माध्यम व्याख्याता के लिए हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिकी, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट है। और इसके लिए जो सैलरी आपको अड़तीस हज़ार एक सौ प्रोवाइड किया जाएगा। और शिक्षक अंग्रेजी माध्यम, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, गणित के लिए एक एक पोस्ट है। सहायक शिक्षक अंग्रेजी माध्यम के लिए दो है और कंप्यूटर शिक्षक के लिए एक है। इस प्रकार से कुल पंद्रह पदों के लिए यहाँ नोटिस आया हुआ है। और बी डी एम सारा गाँव, तो बी डी एम सारा गाँव के लिए इसी प्रकार से इसमें भी पंद्रह पदों के लिए वैकेंसी जारी की गई, सेम पोस्ट है। और न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जैसा कि आप जानते हैं कि व्याख्याता के लिए जो है स्नातकोत्तर संबंधित विषय में स्नातकोत्तर प्लस बीएड होना चाहिए। और दोस्तों जो शिक्षक के लिए, तो शिक्षक के लिए संबंधित विषय में स्नातक के साथ जो है बीएड होना चाहिए और टीईटी या सीजी टेट उत्तीर्ण होना चाहिए। और जो है सहायक शिक्षक के लिए, तो सहायक शिक्षक के लिए बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए, साथ ही डीएड, बीएड, डीएलएड ये उत्तीर्ण होना चाहिए और सी सीजी टेट टेट उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इस प्रकार से इसके लिए जो शैक्षणिक योग्यताएं मान जा, की जानकारी मांगी जाती है। तो दोस्तों इसी के आधार पर जो है आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। और कंप्यूटर शिक्षक के लिए, तो कंप्यूटर शिक्षक के लिए जो आवेदक को मान्यता प्राप्त मंडल से अंग्रेजी माध्यम में हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ ही साथ मान्यता प्राप्त बोर्ड से जो है B C A, B S C, computer science, B S C, information technology, B E, B tech और B E, B tech informational technology, इसके लिए जो कंप्यूटर शिक्षक के लिए शैक्षणिक योग्यता रखी गई, ये ये आवेदन कर पाएंगे।
संविदा भर्ती हेतु कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए हैं। इस निर्देश को आप स्वयं पढ़ लेंगे क्योंकि ये सरल लैंग्वेज और सरल तरीके से बताई गई है, तो आप इसको एक बार पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा दोस्तों। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं रखा है। तो चयन की प्रक्रिया क्या रहेगी, तो इसके लिए मेरिट लिस्ट बुलाया बनाया जाएगा और एक पोस्ट के लिए दस जो है व्यक्ति को बुलाया जाएगा इस जो है मूल प्रमाण पत्रों के सत्यापन के लिए, साक्षात्कार के लिए। उसके बाद देख रहे हैं दोस्तों, समस्त विज्ञापित पदों हेतु न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का अंक भार साठ प्रतिशत, साक्षात्कार प्रायोगिक कौशल परीक्षा का अंक चालीस प्रतिशत, इस प्रकार से कुल सौ प्रतिशत बनाया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ऑनलाइन आवेदन करने हेतु अभ्यर्थी का जीमेल आईडी होना अनिवार्य है। जीमेल आईडी नहीं होने की स्थिति में अभ्यर्थी गूगल में जाकर पहले जीमेल आईडी बना लेंगे, उसके बाद ही जो है फॉर्म भर पाएंगे। तो दोस्तों जिले की वेबसाइट में आवेदन फॉर्म भरने के लिए चार लिंक उपलब्ध है, तो चारों लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जा कर के आप आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों अब आप देख पा रहे हैं कार्यालय कलेक्टर स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जिला सूरजपुर द्वारा बीस सात दो हज़ार बाईस का नोटिस जारी की गई है। प्रतिनियुक्ति संविदा भर्ती हेतु यह विज्ञापन जारी की गई है। दोस्तों इसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी जो है चार आठ दो हज़ार बाईस तक कार्यालयीन समय साढ़े दस से पाँच बजे तक कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी संयुक्त जिला कार्यालय जिला सूरजपुर पिन कोड इस प्रकार से इस पते पर अपना आवेदन स्पीड पोस्ट पंजीकृत डाक के द्वारा जमा कर सकते हैं। निर्धारित तिथि के पश्चात आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे, तो आप ध्यान रखेंगे चार आठ दो हज़ार बाईस तक जो है आवेदन प्रेषित कर दे। इसके लिए पदों का विवरण इस प्रकार से दी हुई है। स्वामी जो आ, स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय डाड करवा के लिए, तो डाड करवा के लिए आप देख पा रहे हैं हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन, भौतिक शास्त्र, इन सभी के लिए जो है व्याख्याता के लिए मंगाए गए हैं। और शिक्षक अंग्रेजी माध्यम, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, इन सभी के लिए और सामाजिक विज्ञान सभी के लिए एक एक पोस्ट है। और कम्प्यूटर शिक्षक के लिए आ, एक पोस्ट है, व्यायाम शिक्षक के लिए एक पोस्ट है, सहायक शिक्षक अंग्रेजी, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम बिहारपुर, बिहारपुर के लिए भी इसी प्रकार से पोस्ट जारी की गई है। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, आराम से आप देख लीजिए। और जो है प्रतिनियुक्ति के नियम के अधीन जो है प्रतिनियुक्ति हेतु या फिर संविदा नियुक्ति दोनों प्रकार से जो है आवेदन कर पाएंगे। देखिए यहाँ दी गई है प्रतिनियुक्ति या संविदा भर्ती हेतु आवेदन। यदि पहले प्रतिनियुक्ति या संविदा नियुक्ति का प्रकार प्र, प्र, जो रहेगा प्रतिनियुक्ति या संविदा, तो पहले प्रतिनियुक्ति जो शासकीय कर्मचारी है उसको प्राथमिकता दी जाएगा। यदि नहीं मिला जा नहीं मिलता है तो जो व्यक्ति जो फ्रेशर रहेंगे उसको आपको जो प्रेस उनको मौका दिया जाएगा। तो आवश्यक शैक्षणिक योग्यता आपको मैं पहले बता चुका हूँ, वही शैक्षणिक योग्यताएं रहेगी। दसवीं के बाद जो संपूर्ण शिक्षा अंग्रेजी माध्यम में होना चाहिए।
दोस्तों, इसमें नियम और निर्देश दिए हुए हैं। इस नियम और निर्देश को आप स्वयं बारीकी से अवलोकन कर लेंगे। इस नियम और निर्देश को मैं जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों, और आप वहां से जा कर के डाउनलोड कर पाएंगे। और आवेदन का प्रारूप आपको नीचे मिल जाएगा। इसी प्रारूप में जो है आपको आवेदन भर करके विभाग को सेंड करने हैं दोस्तों। तो विज्ञापन यह जारी की गई उन्नीस सात दो हज़ार बाईस को। दोस्तों, इसके लिए आपको आवेदन जो है उन्नीस सात दो हज़ार बाईस से दिनांक दो आठ दो हज़ार बाईस तक शाम पाँच बजे तक ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। ऑनलाइन आवेदन जो है बिलासपुर डॉट गवर्नमेंट डॉट इन पर जा कर के करने होंगे। दोस्तों, यदि आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आपको आवेदन ऑनलाइन किए जाएंगे। इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जा कर के आप वहाँ से डायरेक्ट जो है लिंक से ओपन करके फॉर्म भर पाएंगे। दोस्तों, विज्ञापित पदों का विवरण इस प्रकार से दी हुई है, देख पा रहे हैं। स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय तिलक नगर बिलासपुर के लिए, तो तिलक नगर बिलासपुर के लिए देख पा रहे हैं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन, भौतिकी, व्यायाम शिक्षक, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट निर्धारित की गई है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं कंप्यूटर शिक्षक अंग्रेजी माध्यम कंप्यूटर के लिए, सहायक शिक्षक विज्ञान समूह के लिए एक पोस्ट, ग्रंथपाल के लिए एक पोस्ट, सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला के लिए दो पोस्ट और सहायक लेखा सहायक ग्रेड टू के लेखापाल सहायक ग्रेड टू के लिए एक पोस्ट है। इस प्रकार से पदों के विवरण दी हुई है। स्वामी आत्मानंद बाल लाल बहादुर शास्त्री उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय बिलासपुर के लिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिकी, अंग्रेजी, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट दी हुई है। शिक्षक के लिए अंग्रेजी माध्यम में एक और शिक्षक अंग्रेजी माध्यम गणित के लिए एक, शिक्षक विज्ञान के लिए एक, शिक्षक कला के लिए एक, व्यायाम शिक्षक के लिए एक, कंप्यूटर शिक्षक के लिए एक, सहायक शिक्षक विज्ञान समूह के लिए एक, सहायक शिक्षक कला समूह के लिए, ग्रंथपाल के लिए एक। इस प्रकार से जो है दोस्तों वह पदों का विवरण दी हुई है। और स्वामी आत्मानंद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम बिलासपुर के लिए आप देख पा रहे हैं पदों का विवरण हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन और भौतिकी, अंग्रेज भौतिकी, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट है। उसका शिक्षक के लिए अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, कला और कंप्यूटर विज्ञान समूह और जो है कला समूह, ग्रंथपाल, इन सभी के लिए एक एक पोस्ट निर्धारित की गई है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं तीनों जो विद्यालय है उसमें लगभग बीस बीस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो इसके लिए आप जानते हैं कि व्याख्याता के लिए संबंधित विषय में जो है स्नातकोत्तर और बीएड की उपाधि होना चाहिए और शिक्षक के लिए बीएड प्लस स्नातक होना चाहिए और साथ ही साथ टीईटी उत्तीर्ण होना चाहिए ग्रेड टू का। उसके लिए आप उसके बाद जो शिक्षक के लिए सहायक शिक्षक के लिए बारहवीं प्लस टेट होना, बारहवीं टेट, डीएलएड, डीएड होना चाहिए। उसके बाद कंप्यूटर शिक्षक के लिए तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से BCA, BSc, BSc information technology, BE, BTech ये किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सहायक शिक्षक के लिए आप अभी बता दिया। उसके बाद ग्रंथपाल के लिए तो किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या मंडल से उच्चतर माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण और पुस्तकालय योजना का प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसमें कुछ संविदा भर्ती हेतु कुछ निर्देश दी हुई है दोस्तों, इसको आप बारीकी से अवलोकन कर लेंगे क्योंकि सरल शब्दों में यह जो लिखा गया है। संविदा भर्ती के लिए पात्रता की शर्तें इस प्रकार से दी हुई है, इन शर्तों को पूरा करेंगे तभी आप जो है एलिजिबल होंगे। सत्यापन हेतु आवश्यक दस्तावेज, तो जो सत्यापन के समय आपको इस प्रकार से दस्तावेज प्रस्तुत करने होंगे। इन दस्तावेज क्या क्या लेकर के जाना है आपको दिख रहा है। संविदा भर्ती के जो चयन की प्रक्रिया क्या रहेगी, तो चयन की प्रक्रिया इस प्रकार से रहेगी। व्याख्याता के लिए आप देख पा रहे हैं स्नातकोत्तर, स्नातक हायर सेकेंडरी का परसेंटेज लिया जाएगा। शिक्षक के लिए स्नातक हायर सेकेंडरी हाई स्कूल का, कंप्यूटर शिक्षक के लिए स्नातक हायर सेकेंडरी कौशल परीक्षा का, उसके बाद जो है सहायक शिक्षक के लिए हायर सेकेंडरी हाई स्कूल का और सहायक ग्रेड टू लेखापाल के लिए हायर सेकेंडरी हाई स्कूल कौशल परीक्षा का परसेंटेज लिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के संबंध में दिशा निर्देश इस प्रकार से दी हुई है दोस्तों। तो पहले आपको अपना जीमेल आईडी होना अनिवार्य है। जीमेल आईडी न होने पर आपको जीमेल पहले बना लेना है। अभ्यर्थी बेहतर सुविधा के साथ ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए लैपटॉप डेस्कटॉप में का उपयोग करें। लैपटॉप या डेस्कटॉप में गूगल क्रोम का उपयोग करें। ऑनलाइन आवेदन करते समय अभ्यर्थी अपने समस्त शैक्षणिक एवं अन्य दस्तावेज को साथ रखें और जो है ऑनलाइन आवेदन Bilaspur dot government dot in पर जा कर के भर पाएंगे। और जिले के वेबसाइट में आवेदन फार्म का लिंक इस प्रकार से दी हुई है। व्याख्याता पद के लिए अलग, मतलब सभी के लिए अलग अलग लिंक दी हुई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जा कर के आप क्लिक करके फॉर्म भर, भर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप जैसे कि देख पा रहे हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं जिला दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा के लिए नोटिस उन्नीस सात दो हज़ार बाईस को जारी की गई है। तो इसमें दोस्तों स्पेशल एजुकेटर के अस्थायी पद एक निश्चित एवं एकमुश्त मानदेय बीस हज़ार सैलरी के लिए जो है नियुक्ति हेतु योग्यताधारी आवेदकों से जो आवेदन मंगाया जा रहा है। पाँच आठ दो हज़ार बाईस को शाम पाँच बजे कार्यालयीन समयावधि में साधारण डाक कुरियर पंजीकृत स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है आवेदन करने हैं। तो आवेदन आपको कहाँ करना है दोस्तों, तो इच्छुक अभ्यर्थी जिला परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा जिला दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा पुराना कलेक्टर कार्यालय जिला पंचायत दंतेवाड़ा के सामने दंतेवाड़ा में आपको जो है स्पीड पोस्ट साधारण डाक कुरियर के माध्यम से आवेदन करने हैं। तो देख पा रहे हैं दोस्तों विकासखंड का नाम दंतेवाड़ा, गीदम, कुआकोंडा, कटे कल्याण, स्पेशल एजुकेटर, इन सभी जगह के लिए एक एक पोस्ट जो है निकाली गई है और निर्धारित मानदेय बीस हज़ार एक मुश्त किसी भी प्रकार के अन्य भत्ते नहीं ले जाएगा। इसके लिए अनिवार्य न्यूनतम योग्यता है तो स्नातकोत्तर के साथ बीएड विशेष शिक्षा में अथवा बीएड सामान्य के साथ दो का दो वर्ष का डिप्लोमा विशेष शिक्षा में भारतीय पुनर्वास परिषद नई दिल्ली में पंजीयन। दोस्तों ये विशेष शिक्षा क्या है तो इसके लिए मैं कल जो वैकेंसी आया था उसमें बता चुका हूँ, तो आप वहाँ जा कर के देख पाएंगे, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों इसके लिए जो है तीन माह के लिए अस्थायी रूप से रखा जाएगा। जो उम्मीदवार सेलेक्ट हो जाते हैं उनके तीन माह के लिए रखा जाएगा। उसके बाद इसमें और नियम और निर्देश शर्तें दी हुई है। इसमें साथ ही साथ आवेदन का प्रारूप भी दिया हुआ है। तो आवेदन का प्रारूप इसी प्रारूप में भर करके आपको जो विभाग को आवेदन प्रस्तुत करना है। तो आवेदन आपको कहाँ भेजना है, तो विज्ञापित पद है तो आवेदन जो है इस प्रकार दी हुई उन्नीस नंबर पर इन इस पते पर आपको जो आवेदन सेंड करने हैं दोस्तों। दोस्तों इसी प्रकार के यदि आप नए नए अपडेट पाना चाहते हो तो आप हमारे चैनल के साथ बना रहना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। तो दोस्तों अगले वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you for watching.